कि नमस्कार में हूं मदासिफ और आप देख रहे हैं इस प्यान नाई नियोज किंद्री मंत्री स्मिती राणी हर चर्चा में हमेशा से रहते हैं कभी आमाद्विपाथी पर हमला बोलती हैं कभी राहूल गांधी को लेकर तो कभी शर्दा मदर के मदर मदर केस में भी वो माँ पर चाहता हूं फंबल थोड़ा से हो गया गुजरात में दरशको मतदान के तारीक का बहुत ही करीब है आज देश को प्रधान मंति नरिविन किज्रिवाल और कॉंग्रेस अध्यक्ष खडगे सहाबी जो है रोडशो करेंगे रह लिया भी करेंगे अब सवाल यह है कि वो खुद गुजरात जाकर प्रशार नहीं की है या उन्हें बीजेपी ने नहीं रखा है इसके पीछे क्या बज़ा हो सकती है उस पर मैं थुरा सा तवज्जो डालना चाहता हूं और स्मिति रानी को लेकर बीजेपी का क्या फैसला रहेगा आने वाले लोकसभाद चुना लोक जानकार ये कह रहे हैं कि दरसल बीजेपी जो में जिस इनिये से जिस इंटेंशन से जो है कदब बढ़ा किया गया था इसमिति रानी जी का वो छोटा हुआ है उसमें वो पीछे रही है फ्लॉप रही है यहीं वज़ा है कि उनकी क्रेडिबिटिलिटी घट गई है और आने वाले वक्त में शायद हुने टीकट नहीं भी दिया जा सकता है जानकार ऐसा कहते नदर आ रहा है मेरा मानना यह है कि इसमीति रानी जिस महेंगाई को जो रोशोर से कांगरेस की वक्त में हमलावर रही थी और आज देश में इतनी महेंगाई तो बयान नहीं दे रही ह है कि जो है जानकर मान रहे हैं कि स्मीति रानी का 24 के लोग सफ़र चुना में पत्ता साफ हो सकते हैं देखना होगा कि कई ऐसे मंतरी हैं जिसका आपने खुदी देखा कि कई ऐसे विधायक हैं जो गुजरात में उनका टिकट कटा जो जीते भी हुए थे पिछले बार उनको झुक्त करण देखे गया तो समिति रानी पर जो है लोगों की निगाएं बने रहेंगे कि क्या होगा नहीं होगा देखते हैं कि आने वाले वक्ट में क्या बोग्र फैसला लेते हैं बी जप क्या हुए फिर समुका दे या नहीं यह एक बारात सौ बढकर नहीं आज के लिए तो नहीं मुझे तीचे जा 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 तो आपडेट करें स्पीनाई निव्स